जैसा कि आपको पता है बेटा आपके जून के जो एक्जाम से हो चुके हैं अब हम उसके आगे का स्लेबर स्टार्ट करेंगे जिन बच्चों ने जून में यूनिट एस्ट नहीं दिये वो बच्चे अपने जून के यूनिट एस्ट जरूर दें क्योंकि उनके जो मार्क्स हैं वो आपके सेप्टमबर एक्जाम में एड होंगे ओके स्टूरेंट्स नाव वी विल स्टार्ट एक्सरसाइज 3.1 3A ये बेटा हमारा सब्ट्रेक्शन का जो है चैप्टर है राइट दी नमबर्स क्रेक्टली एंड सब्ट्रेक्ट इन नमबर्स को क्रेक्टली राइट करना है वर उसके बाद में सब्ट्रेक्ट करना है देखिए 43 एंड 21 तो जो बड़ा होता है जो नमबर्स उसमें से हम छोटे नमबर्स को क्या है small नमबर को सब्ट्रेक्ट करते हैं तो इसमें जो है biggest है largest है वो कौन सा है 43 और smallest 21 तू और फॉर में से टू कट किये टू नेक्स्ट देखिए 47 और 97 अब देखिए यहां 43 जो था वो पहले दिया हुआ था अब यहां क्या है 84 और 97 तो ही अमारा बिगेस्ट जो है लार्जेस्ट नमबर कौन सा है बिटा 97 तो 97 को यहां राइट करेंगे और उसके निचे 84 7 में से 4 कट किये 3 9 में से 8 कट किया 1 नेक्स्ट वन 12 एंड 33 33 उपर आएगा क्योंकि यह बड़ा है और 12 इसके निचे यह आपने खुद करना है उसके बाद में 91 और फिर 40 यह भी आपने खुद करना है ओके अब नेक्स्ट एक्सरसाइज देखिए यह फर्स्ट सम जो है मैं आपको बाद में करवाऊंगी सैकेंड देखिए सैकेंड सिधा ही सब्ट्रक्ट का है लेकिन यह कैरी वाला है 6 और 9 6 में से 9 कट नहीं हो सकता क्योंकि 6 चोटा है और 9 बड़ा है तो इदर से हम क्या लेंगे कैरी यह कितने हुए 16 16 में से 9 कट कि कितने बचे 7 और इदर बचा हमारे पास 3 क्योंकि 4 में से 7 इदर ले लिया 3 3 में से 3 कट किया 0 Next देखे 5 में से 8 कट नहीं हो सकता तो इदर से कैरी लेंगे यह कितने बने 15 15 में से 8 कट किया 7 4 में से 1 इदर ले लिया इदर कितने बचे 2 4 में से 2 कट किया 2 4 में से 6 नहीं कट हो सकता इदर से कैरी ले कितने बने 14 14 में से 6 कट किया 8 7 में से 1 इदर ले लिया, इदर हमारे पास कितने बचे, 6, 6 में से 5 कट किया, 1 ऐसे ही ये carry वाले sum आपने बाकी के खुद करने है, ok students, ये जो है first sum है, वो हम next class में करेंगे, ok students, bye bye